जय जय श्री राधे मित्रों, मैं पंडित आशीष शर्मा, Astro आशीष शर्मा, मेरे इस यूट्यूब चैनल में आप सभी का हार्दिक अभिनंदन है, स्वागत है। आशा करता हूँ सभी सुखी होंगे, संपन्न होंगे। तो इसी मंगल कामना के साथ आज की इस वीडियो को, इस जानकारी को शुरू करने जा रहा हूँ। मित्रों, कई लोग इस जीवन में बहुत ही ज़्यादा दुखी हैं, बहुत परेशान हैं। परेशानी का कारण चाहे घर हो, चाहे परिवार हो, चाहे बाहर का हो, किसी भी कारण से व्यक्ति परेशान हो जाता है और इतना परेशान हो जाता है कि वह सोचता है यह जीवन ही ना होता। तो मित्रों, ऐसे में कई बार हमारे कुंडली के अंदर पितृदोष भी हो सकता है या शनि के महादशा भी हो सकती है, शनि की अंतर्दशा, प्रत्यंतरदशा, इनमें से कोई भी चीज़ हो सकती है। लेकिन आज मैं आपको एक ऐसा उपाय बताने जा रहा हूँ, चाहे आपकी महादशा शनि की हो, राहु की हो, केतु की हो, या फिर कोई पितृदोष हो कुंडली के अंदर, या किसी वजह से, किसी श्राप के द्वारा, किसी निंदनीय कारण के कारण, या किसी बुरी चीज़ के कारण आपके जीवन में यह कष्ट आया है, तो आज केवल उसी कष्ट को दूर करने के लिए एक महा उपाय आप लोगों के सामने बताने जा रहा हूँ। इसको पितृपक्ष में, यानी जिस टाइम श्राद्ध चल रहे हों, उसके बीच में जब भी शनिवार आए, उस दिन यह उपाय करना होता है। इस उपाय को करने से शनिदेव प्रसन्न होते हैं, राहु प्रसन्न होते हैं और हमारे पितृदेव भी प्रसन्न होते हैं, क्योंकि यह उपाय एक कौवे से संबंधित है। कौवा शनि का वाहन भी माना जाता है। कौवा जब भी हम पितरों के निमित्त कुछ निकालते हैं तो कौवे को जरूर खिलाते हैं, यानी जो कौवा है उसी के जरिए पितृ हमारे भोजन को ग्रहण करते हैं। और यम का यह वाहन माना जाता है। जब भी हम कहते हैं कि किसी का समय नज़दीक आता है तो कौवा यानी एक कह सकते हैं कि यम का प्रतीक है, यमदेव का। तो इसमें तीन तीन देव आते हैं, यमदेव, पितृदेव और शनिदेव। तो यह उपाय आज का आपको केवल कौए के लिए करना है और शनिवार के दिन करना है। करना क्या है यह मैं आपको बताने जा रहा हूँ। अच्छे से समझ लें, वीडियो को बीच में स्किप ना करें। यदि पूर्ण समझोगे तो अच्छी तरह से समझ आएगा, बीच में स्किप करोगे तो कुछ भी ना समझ आएगा, ना तो आगे का समझ आएगा ना पीछे का समझ आएगा। इसलिए मैं आपसे निवेदन करता हूँ कि वीडियो को स्किप ना करें और इस उपाय का पूर्ण लाभ लें। आपको शनिवार के दिन थोड़े से चावल, एक कौली के बराबर चावल बनाने हैं और एक बात का ध्यान रखें, उन चावलों में ना मीठा डालना है ना नमक डालना है, कुछ भी नहीं डालना। आपको सिंपल फिक्के चावल बिना मीठा और बिना नमक रहित आपको चावल बनाने हैं। उनको बना करके थोड़ा सा रख लें। दूसरे नंबर में आपको क्या करना है, थोड़ा सा देसी घी लें। उस देसी घी को गर्म करें, यानी किसी जैसे आप कोई चीज़ बनाते हैं, कोई कढ़ाई करते हैं, वैसे आपको वो थोड़ा सा देसी घी आधे चम्मच से भी कम आपको लेना है। दो चार बूंद, पाँच सात बूंद आपको चाहिए। उसको थोड़ा सा गर्म करें और जैसे ही वो थोड़ा सा गर्म होता है उसमें आपको थोड़े से काले तिल डालने हैं। काले तिल को इस प्रकार से गर्म कर दें दो चार मिनट धीमी आंच करके, ताकि वह हल्के से पक जाएं या उनमें थोड़ा घी चढ़ जाए। तो इतना भी ना करें कि वह जल जाए, जलाना नहीं है। दो चार मिनट इतना रखें कि वो जैसे हम तड़का लगाते हैं या कोई चीज़ बनाते हैं या हम कहते हैं कि बादाम डाल के घी में भूनते हैं, बस इतना भूनना है उनको। अब क्या करना है, अब आगे का समझें। जो चावल हैं, चावल में थोड़ी सी हल्दी डालकर उनको पीला कर लें। पीला करने के बाद हल्का सा नमक डाल दें, आधे चम्मच से भी कम उसमें नमक डाल दें। और इसके बाद आपको थोड़ा सा शक्कर उसमें डालना है और शक्कर डालने के बाद आपको वह काले तिल जो आपने भुने हुए हैं, उन काले तिलों को उन चावलों के बीच में आपको मिला देना है और यह सारा सामान आपको मिक्स कर देना है। और इसके बाद अपने परिवार, जितने भी परिवार के मेंबर हैं, सभी के माथे से लगाएं या फिर सिर से इस चावल को घुमा दें। अब इस चावलों को किसी पत्तल में रख करके आपको वहाँ जाना है जहाँ पर कौवे वगैरह हो, या फिर अपने छत में इसको रख सकते हैं। यह केवल शनिवार के दिन करना है मित्रों। और जिस समय आप उन चावलों को छत पर रखोगे तो उस समय यही प्रार्थना करनी है कि हमारे पितृदेवता प्रसन्न हो, शनिदेव प्रसन्न हो, यमदेव प्रसन्न हो। इतना कह करके आपने यह कहना है कि हे पितृदेव, हे शनिदेव, हे यमदेव, आप हमारे दिए गए, हमारी तरफ से दिए हुए इन अक्षत को, इन चावलों को आप स्वीकार करें और हमें सुख प्रदान करें। जो भी आपकी इच्छा हो, कामना हो, वह आप मन ही मन दक्षिण दिशा की ओर मुंह करके इनको रख दें। और क्योंकि दक्षिण दिशा में यम का वास भी होता है और भैरव जी का वास भी होता है और कई चीज़ें जो हैं दक्षिण दिशा से मानी जाती हैं। यहाँ पर पितरों का वास भी जो है दक्षिण दिशा में माना जाता है। तो दक्षिण दिशा की ओर आपको देखना है, दक्षिण दिशा की ओर इसको रखना है। आपकी छत में जा कर के दक्षिण दिशा देख लें, वहाँ पर आपको इसको रख देना है और प्रार्थना करनी है रखने के बाद। इतना करने से ही आपको कई जन्मों के आपके किए हुए कर्म, जैसे पाप कर्म किए होते हैं, वह नष्ट हो जाएंगे। जैसे ही कोई कौवा खाता है, अगर कौवा नहीं भी खाता तो भी कोई बात नहीं, आपने उनके निमित्त निकाल दिया है तो ये समझो कि आपने अपनी तरफ से निकाल दिया है, आपने अपना कार्य पूर्ण किया है। आगे कौवा खाए ना खाए उस चीज़ को आपने नहीं देखना है। जब श्राद्ध निकल जाए, ये पितृपक्ष निकल जाए, अमावस निकल जाए, उसके बाद आपको यह कहीं पर भी, मतलब जैसे हम कह सकते हैं कि जल प्रवाह कराएं इसको, अगर किसी ने नहीं खाया तो इसको जल प्रवाह कर दें, या फिर किसी ऐसी जगह में डाल कर आ जाएं जहाँ पर पक्षी, कीड़े वगैरह इसको खा जाएं। तो यह आज का उपाय है। इसको करने से आप धन संपत्ति से युक्त होंगे, परिवार का सुख बढ़ेगा, मन से अशांति बिल्कुल दूर हो जाएगी, आप सुख का अनुभव करोगे, आपकी कई कार्य जो अटके हुए हैं वह पूर्ण हो जाएंगे। मित्रों, इसको करें, क्योंकि इसके बाद पितृपक्ष अगले साल आएगा 2022 में, तो उससे पहले पहले आप इसको करें, इसका लाभ लें। और इसके साथ मैं आज की इस वीडियो को यहीं पे विराम देता हूँ। जय जय श्री राधे।